नमस्कार मित्रों आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है सत्यधर्म ग्यान यूट्यूब चैनल पर दोस्तों हमारे हिंदू धर्म में जानवरों पर दया दिखाने और उनका सिवा करना बहुत ही पुन्य दायक होता है गाय कुत्ता या पक्षी आदी को रोटी और दाना खिलाने से हमारे पुन्य की मात्रा कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है हमें कुत्ते को रोटी देने से धन दौलत सुख समरिधी की प्राप्ती होती है इसके अलावा धार्मिक ग्रंथ यह भी कहते हैं कि लगातार पूरे साल भर तक कोई व्यक्ती कुत्ते को रोटी खिलाता है तो उसका घर धन और दौलत से भर जाता है वही हमारे हिंदू धर्म में गाय को पालना सबसे सर्वश्रिष्ट माना जाता है लेकिन कल्युग में अधिकतर लोग गाय की जगह कुत्ते पाल रहे हैं लेकिन दोस्तों हमारे धार्मिक ग्रंथों में घर में कुत्ता पालने के बारे में क्या कहा गया है क्या कुत्ता पालना शुब होता है या कुत्ता पालना अशुब होता है वही जोतिश शास्त्र में भी कुत्ता रखने के बारे में विशेश बाते बताई गई है, जिसके बारे में जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए. आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे कि घर में कुत्ता पालने से क्या लाब होते हैं और क्या नुकसान होते हैं. लेकिन मित्रों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कृप्या अभी हम में बात करते हैं. सबसे पहली बात हमारे धार्मिक गरंथ गरूर पुराण में हमें कुत्ता रखने या ना रखने के बारे में जानकारियां देखने को मिलती है. गरूर पुराण में कहा गया है कि जो मनुष्य कुत्ता बिल्ली पक्षी या मुर्गी को पालता है, तो उसे मृत्यू के बाद उग्रगन अमरीश नामक नरक में भेजा जाता है, कुट्ता पालने वाले मनुष्य को स्वर्ग में कोई भी जगह नहीं दी जाती। इतना ही नहीं उस मनुष्य ने अपने जीवन में जितने भी पुन्य कर्म या दान धर्म आदी किये होते हैं, वह सभी घर में कुट्ता पालने से नश्ट हो जाते हैं। कि किसी भी पुन्य कार्य जैसे भोजन यज्यदान आदी पर कुट्ते की द्रिष्टी पढ़ जाए तो भी सारा दान पुन्य धर्म नश्ट हो जाता है। धार्मिक ग्रंथों में कुट्ते को पालना अशुभ माना गया है, लेकिन इन पर दया दिखाने की मना ही नहीं की गई है। धर्म शास्त्रों के अनुसार जानवरों पर दया दिखाने और उनकी सेवा करना मनुष्य जीवन का सबसे बड़ा पुने कर्म है। साथ ही धार्मिक ग्रंथ यह भी कहते हैं कि घर से बाहर कुट्ते और पक्षी को रोटी और दाना देने से व्यक्ति के जीवन से बड़े से बड़े पाप नश्ठ हो जाते हैं। इसके अलावा जोतिश शास्त्र में भी कुट्ते को रखने के संबंध में महत्वपूर्ण बाते बताई गई है। दोस्तों इसके अलावा कुट्ते को यम का दूत माना जाता है। अगर घर में कुट्ता होता है तो आकस्मिक संकटों से यह घर की रक्षा करता है। और वह इस चीज को लेकर बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं तो उन्हें काले कुट्ते को पालना चाहिए। दोस्तों इन सब के अलावा कुट्तों को आने वाले भविश्य का ज्यान होता है। घर में घटित होने वाली शुब और अशुब घटनाओं की जलक कुट्ते को पहले से ही पता चल जाती है। इसलिए घर में कुट्ता होना जोतिश शास्त्र में शुब बताया गया है। लेकिन उन्ही घरों में कुट्ता होना चाहिए जिनकी कुंडली में राहु केतु और शनी भारी होते हैं, अन्यथा घर में कुट्ता रखना आपके लिए अशुब हो सकता है। दोस्तों हमारे धार्मिक गरंथ और जोतिश शास्त्र के अनुसार एक बात समान मिलती है कि प्रतिदिन कुट्ते को रोटी देना सबसे बड़ा पुन्यकारिय है। वही घर की सबसे अंतिम रोटी पर कुट्ते का ही अधिकार होता है, जिसे कुट्ते को देने से घर की सारी नकारात्मक उर्जा नश्ट हो जाती है तो मित्रों इस प्रकार से हमारे धर्म शास्त्रों में कुत्तों के बारे में जानकारियां बताई गई है उम्मीद करते हैं यह विडियो आपको अच्छी लगी होगी आज की विडियो में बस इतना ही आपको हमारी जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट में जरूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें फिर मिलते हैं किसी नए जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद